तो आगे बढ़ेंगे तो हम सभी के पास क्या है, वीडियो का महाअभ्यास, अभ्यास नंबर आठ। तो चलिए देखते हैं कि आज एक दर्जन सवालों में कौन कौन से सवाल हैं। यहाँ पर तो एक दर्जन सवाल ही है। क्या है, यहाँ पर एक दर्जन सवाल है, झुआ भर सवाल सवेरे नौ बजे वाली क्लास में, ठीक है। तो वीडियो के लिए एक दर्जन सवाल जिसका सभी का आंसर आप सबको देना है। तो शुरुआत करिए, कीड़े सांस लेते हैं, ठीक है, लेते हैं। जीवधारियों के वर्गीकरण की मूल इकाई क्या कहलाएगी? उर्वरक के पैक पर मुद्रित एनपीके का क्या, एनपीके क्या दर्शाता है? चलो भाई बताओ। हाँ शुरू करो। हाँ अच्छा, पचास क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन में ही हालत खराब हो गई, तो अभी पाशुपतास्त्र में कैसे चलेंगे? चलिए हम तो आ गए हैं, एकदम आ गए हैं। पहला सवाल है आप सबका, कीड़े सांस लेते हैं ना, तो कीड़ों में ध्यान रखना फेफड़ा नहीं पाया जाता है ना, कीड़ों के अंदर फेफड़ा नहीं होता है, तो वो सांस कैसे लेता है? वो सांस कैसे लेगा? स्किन से, क्लोम से। तो ध्यान रखना कीड़े जो सांस लेते हैं वो ट्रैकिया कहलाता है। क्या कहलाता है? ट्रैकिया कहलाएगा। ये यहां से ध्यान रखना, क्या कहलाता है? ट्रैकिया कहलाता है भाई। ये जहां से सांस लेते हैं उसको ट्रैकिया कहते हैं। जीवधारियों के वर्गीकरण की मूल इकाई क्या मानी जाती है? स्पेसीज, यानी कि जाति। क्या मानी जाती है? जाति मानी जाती है जीवधारियों के वर्गीकरण की मूल इकाई। उर्वरक पैक पे एनपीके लिखा होता है ना, ये तो आप सभी को पता होगा, नाइट्रोजन फास्फोरस पोटेशियम। इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब हो जाएगा कि भाई लो नाइट्रोजन, नाइट्रोजन फास्फोरस, फास्फोरस ले लेते हैं और पोटेशियम क्या कर लेते हैं? पोटेशियम कर लेते हैं। ये यहां से कर लीजिएगा, ठीक है, इसको यहां से कर लो भाई। हाँ, तो ये एनपीके को लेकर के लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न भी पूछता है, तो इसको सावधानी से कर लेना है, ठीक है। आगे चलें, चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट पर आइए। क्षुद्र ग्रह किन ग्रहों के बीच में पाए जाते हैं? तो अपने सौरमंडल में छोटे-छोटे ब्रह्मांडी चट्टानों की एक बेल्ट है, और ये बेल्ट क्या है? सूर्य के चारों ओर घूमती रहती है। तो ये बेल्ट जो सूर्य के चारों ओर घूमती है इसी को क्षुद्र ग्रह कहते हैं, एस्टेरॉयड कहते हैं। किन ग्रहों के बीच में मिलेगा? तो ये आपको मिलेंगे मंगल, और मंगल के साथ एक कौन होता है भाई? तो मंगल के साथ एक होता है बृहस्पति। कौन सा होता है? बृहस्पति के बीच में ये आपको मिलेगा एस्टेरॉयड बेल्ट, ये ध्यान रखना। मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नवीनतम नाम क्या है? तो ध्यान रखना, मानव संसाधन विकास मंत्रालय मंत्रालय ये भारत के स्वतंत्रता के समय यानी उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के उन्नीस सौ अड़सठ तक अगर हम लोग देखें तो ये यहाँ शिक्षा मंत्रालय कहलाता था। क्या कहलाता था? शिक्षा मंत्रालय के नाम से इसको जाना जाता था। फिर आगे चल कर के उन्नीस सौ, उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ छियासी में इसको मानव संसाधन कर दिया। क्या कर दिया? इसको मानव संसाधन विकास, विकास मंत्रालय कर दिया गया। और फिर आगे चल करके वर्ष दो हज़ार, वर्ष दो हज़ार बीस में जब नई शिक्षा नीति लाई गई तो इसके तहत इसको फिर से क्या कर दिया गया? इसको फिर से शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया। अब तो अब ये क्या कहलाता है? शिक्षा मंत्रालय कहलाता है। और इसके मंत्री कौन है? तो धर्मेंद्र प्रधान। धर्मेंद्र धर्मेंद्र प्रधान ये वर्तमान में इसके मंत्री हैं। धर्मेंद्र प्रधान क्या है? वर्तमान में इसके मंत्री हैं। और प्रथम मंत्री कौन था भाई इसका? याद है? प्रथम प्रथम मंत्री कौन था इसका? तो प्रथम मंत्री ध्यान रखना मौलाना साहब थे। कौन थे भाई? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। मौलाना अबुल अबुल कलाम अबुल कलाम आज़ाद ये इसके प्रथम मंत्री थे भाई। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद प्रथम मंत्री थे। वर्तमान में कौन है? धर्मेंद्र प्रधान है। बहुत बढ़िया भाई, नेहा पांडे और बाकी लोगों ने इसका आंसर एकदम सही किया। अभी तो हमने पढ़ा भी नहीं, लेकिन सबसे फास्ट आंसर कर दिया, मेरी नज़र भी पड़ी है। हाँ चलो भाई, मानसून शब्द का मूलतः किस भाषा से लिया गया? मानसून शब्द मूलतः किस भाषा से लिया गया है? तो मानसून शब्द जो है ये मूलतः अरबी भाषा से लिया गया। अखिल वर्मा और बहुत ढेर सारे लोग, अखिल वर्मा और कौन सा आंसर कर रहा है? नकुल कुमार वर्मा जी। हाँ, और कौन कौन आंसर कर रहा है? योगेश्वर कुमार जी। चलो भाई, हाँ, प्रीति तिवारी, बहुत बढ़िया भाई। तो ये अरबी भाषा से लिया गया। किससे लिया गया है? अरबी भाषा से लिया गया है। ये यहां से ध्यान रखना, क्या है? अरबी भाषा से लिया गया, ये यहां से कर लेना है, ठीक है, हो जाएगा सभी का। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़े, नेक्स्ट पर आइए। बंग, बंगाल स्वदेशी आंदोलन के दौरान बनाए गए तिरंगे में सम्मिलित रंग था। तो बंगाल स्वदेशी आंदोलन अगर देखा जाए तो बंगाल विभाजन के फलस्वरूप 1905 में आरंभ हुआ था ना, 1905 में, जो कि ये सात अगस्त, सात अगस्त का वो दिन था। स्वदेशी आंदोलन चल रहा था और इसी में विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार चल रहा था और उस समय तिरंगा बनाया गया था। तो जो तिरंगा बनाया था उस पर रंग कौन कौन सा था ये आपसे पूछ रहा है। दास कैपिटल किसकी रचना है? वैश्विक बाघ संरक्षण दिवस हम लोग कब मनाते हैं? तो उस समय कौन कौन सा रंग था इस पे भाई? तो ध्यान रखना, उस समय जब ये बनाया गया था तो इस पे रंग था लाल, इसके अलावा ध्यान रखेंगे हरा, और हरा के साथ क्या था? पीला। क्या था? लाल, हरा, पीला, ये तीन रंग उस समय हुआ करते थे जो तिरंगा था। क्या था? जो तिरंगा था। हाँ, येलो ग्रीन रेड, वेदांता विश्वकर्मा, बहुत बढ़िया। हाँ, नीला हरा, नीला पीला नहीं करना है ना, लाल हरा पीला करना है। क्या करना है? लाल हरा पीला करना है। नीला हटा दीजिएगा, उसी जगह लाल कर दीजिएगा। दास कैपिटल किसने लिखा है? तो ये कार्ल मार्क्स की रचना है। किसकी रचना है? बिल्कुल भाई, कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स को अगर देखा जाए तो ये एक जर्मन दार्शनिक था ना, जर्मनी से इसका संबंध है, ये ध्यान रखना है। विश्व बाघ संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? इसी को वर्ल्ड टाइगर डे भी कह सकते हैं। कब मनाएंगे? हाँ, तो ये हम लोग मनाएंगे उनतीस जुलाई को। कब मनाते हैं भाई? उनतीस जुलाई प्रत्येक वर्ष। कब मनाएंगे? उनतीस जुलाई, ये यहां से कर लेना है। मुंडक उपनिषद का संबंध किससे मिलेगा? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस की बात कर रहा है, ठीक है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में कितनी अनुसूचियां हैं? मीनाक्षी मंदिर आपको कहां पर मिलेगा? तो चले भाई, सबसे पहले तो पकड़िए मुंडकोप उपनिषद। ये वही उपनिषद है जहां से क्या लिया गया है? सत्य, सत्यमेव, सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते यहीं से लिया गया है ना। तो ये मुंडकोप उपनिषद का संबंध कहां से बनता है? तो कहां से बनेगा भाई इसका संबंध? याद है किसी को? ऋग्वेद से नहीं भाई, तो ध्यान रखना अथर्ववेद से लिया गया है। कहाँ का है ये उपनिषद? अथर्ववेद से प्रेरित है, ये ध्यान रखना। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में अगर देखेंगे तो इसमें आपको कुल छह अनुसूचियां मिलेंगी। क्या मिलेंगी? छह अनुसूचियां इसमें आपको मिलेंगी, ये जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। छह अनुसूचियां। मीनाक्षी मंदिर कहाँ मिलेगा? तो ये मंदिर हम लोगों को मिलेगा तमिलनाडु में। कहाँ पर मिलेगा? तमिलनाडु में मिलेगा मीनाक्षी मंदिर, ये यहाँ से ध्यान रखना है। तो ये है वीडियो के आज के क्या बारह अति महत्वपूर्ण सवाल, जो कि ये संकलन है आप सबके एग्जाम में छपने के लिए।